नमस्कार, LeadIndia की इस Video में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं एडवोकेट SubhashSingh और यदि आपको Supreme Court से संबंधित कोई भी मैटर आपको डिस्कस करना है, कई बार ऐसा होता है कि देश के अलग-अलग हिस्सों में हम अलग-अलग केस फाइट करते रहते हैं, लेकिन हमें समझ नहीं आता कि अब ये मैटर चूंकि Supreme Court लेकर के जाना है तो किस तरीके से लेकर के जाएं, उसका पूरा प्रोसेस क्या होगा, कैसे एक सही वकील को ढूंढ पाएं, यह सब कुछ इस पे जो मेरा पर्सनल अनुभव है मैं आपसे शेयर करूंगा और कोशिश करूंगा कि यदि आप Supreme Court में जाना चाहते हैं तो आपको किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आप सही तरीके से आप अपने केस को Supreme Court में फाइट कर सकें। तो सबसे पहले जब आपको Supreme Court में जाना होता है तो आप किस तरह के मैटर में जा सकते हैं। आजकल बहुत ज़्यादा जो लोग जाते हैं Supreme Court में वो ट्रांसफ़र पिटीशन को लेकर के जाते हैं, यानी अलग-अलग स्टेट में आपके मैटर चल रहे हैं, आप उसको कंबाइन करने के लिए Supreme Court जाते हैं। कई लोग इसलिए भी जाते हैं क्योंकि उनको किसी न किसी ऑर्डर को चैलेंज करना होता है। जब कभी भी हम किसी ऑर्डर को चैलेंज करते हैं तो उसको S L P, special leave petition बोला जाता है, उसको लेकर के Supreme Court में जाते हैं। कई लोग ऐसे होते हैं जिनके ग्रीवांसेस ऐसे होते हैं जो पब्लिक इंटरेस्ट के होते हैं और वो अपने पीआईएल को पब्लिक इंटरेस्ट को लेकर के कोर्ट में जाते हैं। कई लोग जिनके फंडामेंटल राइट का वायलेशन हो चुका होता है और उनको हाई कोर्ट से कोई रिलीफ नहीं मिलता है तो वो Supreme Court में जाते हैं और वहां जाकर के रिलीफ मांगने की कोशिश करते हैं। तो मोटे तौर से जो मैं आपने, आपको बताया है ये मोटे-मोटे ऐसे सब्जेक्ट हैं जिसको लेकर के लोग Supreme Court जाते हैं। मैं आपको यह सजेस्ट करूंगा कि यदि आपको Supreme Court जाना है तो जल्दबाजी मत कीजिए। जैसे हमारे पास में क्या होता है, LeadIndia में क्या होता है कि अगर आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करते हैं तो हमारे पास में आपको गाइडेंस देने के लिए, चूंकि बिल्कुल शुद्ध भावना से आपको प्रॉपर गाइडेंस दिया जा सके, आपने न्याय के आखिरी मंदिर में आपको जाना है और आपने अभी तक हो सकता है कि कितने ही धक्के खाए हों, तो हम सबसे पहले आपको फ्री लीगल एडवाइस देते हैं और फ्री लीगल एडवाइस कोई एडवोकेट के द्वारा दिया जाता है और वो एडवोकेट आपके मैटर को ठीक से डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। जब वो आपके मैटर को ठीक से समझ लेते हैं और उनको लगता है कि हाँ ये मैटर Supreme Court जाने के लायक है या इसमें कुछ सब्सटेंस है, तो वो आपको सजेस्ट करते हैं कि आपको Supreme Court जाने के लिए आपको अपने फाइल को स्टडी कराना चाहिए। जब आप अपने फाइल को स्टडी कराते हैं तो उसके लिए कुछ नॉमिनल चार्ज लिए जाते हैं और वो जो फाइल स्टडी होता है वो Supreme Court के ही लॉयर के द्वारा किया जाता है, Supreme Court के एडवोकेट के द्वारा किया जाता है और बाद में उनसे जो एडवोकेट होते हैं उनसे मीटिंग भी कराई जाती है ताकि आपकी फाइल की स्टडी भी हो जाए और आप मीटिंग करके एक कंसल्टेशन भी ले सकें। तो ये पूरा पर्पस ये है कि जब कभी भी आपको Supreme Court जाना हो तो इस बात का ध्यान रखिए कि केवल रेफरल रेफरल के आधार पे मत चले जाइए कि किसी ने आपको किसी के बारे में बताया और आपको भरोसा पहले वाले पे था, उसी तरीके से आपने दूसरे वाले पे भरोसा किया और Supreme Court चले गए। एसएलपी के मामले में तो यूं मैटर फिनिश हो जाता है और सारा मैटर खत्म हो जाता है। पैसे भी लगते हैं, जाने में एनर्जी भी लगती है और जब इस तरीके से मैटर खत्म होता है तो दर्द भी बहुत होता है। इसलिए मैं आपको कहूँगा कि जब कभी भी आपको Supreme Court में जाना चाहिए तो केवल रेफरल के भरोसे नहीं, सही तरीके से ओपिनियन लेकर के, अलग अलग ओपिनियन लेकर के और एक कॉमन बात जब सब जगह से निकल के आए तो उस पर आपको अपना डिसीजन बनाना चाहिए और तब Supreme Court के किसी राइट advocate से कांटेक्ट करके आपको Supreme Court जाना चाहिए। अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हमारे helpline number double eight double zero triple four triple five पर कॉल कर सकते हैं, सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक। और सबसे इंपॉर्टेंट तो ये है कि आप हमारी website leadindia.law पर भी विजिट कर सकते हैं। वहाँ पर बहुत सारे advocate मिल जाएंगे जिनसे आप बात भी कर सकते हैं, अपने क्वेरीज भी रेज कर सकते हैं। उम्मीद है Video आपको अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.